Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं अपनी मॉडर्न हिस्ट्री, जो कि इंडियन नेशनल मूवमेंट हम लोग देख रहे हैं तमिलनाडु के बुक से। तो आज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं गांधीयन एरा और इंडियन नेशनल मूवमेंट जो 1917 से लेकर 47 तक है। तो आइए आज भारत को आज़ाद करके ही जान लेंगे। तो देखते हैं इसके बारे में। प्रीवियस दो लेसन अगर आप लोग नहीं देखे हो तो ज़रूर देख लीजिए, एक कॉन्टीन्यूटी बन जाएगी और अंडरस्टैंडिंग लेवल आपकी काफ़ी डेवलप हो जाएगी। फिर मुझे नहीं लगता कि जितनी भी टॉपिक मैं यहाँ पे डिस्कस की हूँ उससे रिलेटेड आपको इन फ्यूचर कभी भी प्रॉब्लम होगी। मॉडर्न इंडिया की मैं एकदम आपको वर्ड टू वर्ड यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है और इससे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बनते हैं यूपीएससी प्रीलिम्स में, मेंस में, साथ ही आपका और भी STATE_PSC वगैरह आप देते हो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आई बटन में मैं पुट कर दूँगी, ज़रूर इसे क्लिक करके आप लोग देख लीजिएगा अगर प्रीवियस लेसन नहीं देखे हो तो। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज के लेसन। तो स्टार्ट करने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहले तो महात्मा गांधी जी के लाइफ के बारे में देखेंगे और इनका इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में क्या-क्या इन्वॉल्वमेंट था वो देखेंगे। जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था तो उसकी इम्पैक्ट कैसे नेशनल मूवमेंट में पड़ी उसके बारे में देखेंगे। खिलाफत और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था उसके बारे में स्टडी करेंगे। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट और सॉल्ट सत्याग्रह के बारे में देखेंगे। क्विट इंडिया मूवमेंट है और इसका क्या इम्पैक्ट हुआ फ्रीडम स्ट्रगल पे, तो इसके बारे में देखने वाले। एंड लास्टली यहाँ पे कैबिनेट मिशन प्लान था, तो ये मिश-, ये प्लान कैसा था, क्यों था, ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। गांधी जी हमारे इंडिया में प्रवेश कर गए थे और इनके प्रवेश करते हुए ही यहाँ पे आप लोग देखो कि थर्ड और फाइनल फेज़ जो नेशनलिस्ट मूवमेंट का चल रहा था उसको हम लोग यहाँ पे गांधीयन एरा कहते हैं, क्योंकि इसमें पूरी तरीके से गांधी जी की इन्वॉल्वमेंट थी। इस पीरियड में महात्मा गांधी जो थे ना वो अनडिस्प्यूटेड लीडर बन चुके थे नेशनल मूवमेंट का। इनका अगर आप देखो तो क्या यहाँ पे मेन एम था जिससे कि वो नेशनल मूवमेंट को लेकर चल रहे थे, तो दो चीज़ें थी इनकी। पहला था नॉन वायलेंस, यानी कि वायलेंस नहीं करना है, कोई भी तरीके का हिंसा नहीं करना है, शांतिपूर्ण तरीके से यहाँ पे मूवमेंट आगे लेकर चलना है। और दूसरा था सत्याग्रह, यानी कि सत्य के रास्ते में चलना है, झूठ बोलकर हमें जो है अपने मोटिव को हासिल नहीं करना है। तो वही चीज़ें हैं, आप भी तैयारी कर रहे हो तो सच्चाई के साथ आप लोग तैयारी करो, ऑनेस्टी के साथ तैयारी करो, खुद को ब्लफ मत करो और खुद के पेरेंट्स को भी ब्लफ नहीं करना चाहिए, नहीं तो अदरवाइज़ आपका कभी सिलेक्शन नहीं होगा। गांधी जी के द्वारा यहाँ पे नेशनलिस्ट मूवमेंट को एक मास मूवमेंट बनाया गया। मास मूवमेंट कहने का मतलब है कि हर एक फील्ड के लोगों का यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है, चाहे वो पीजेंट हो, ज़मींदार हो, स्कूल जाने वाले बच्चे हो, कॉलेज जाने वाले बच्चे हो, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो, या फिर विमेन हो, या फिर यहाँ पे कोई भी और बूढ़े बुजुर्ग हो, सबका यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। यानी कि सब लोग जब चाह रहे हैं कि हाँ हमारा भारत अब आज़ाद हो जाना है, तो ही यहाँ पे हम लोग इसको मास मूवमेंट कहते हैं। मोहनदास करमचंद गांधी इनका पूरा नाम है, जिनका जन्म गुजरात के पोरबंदर में, पोरबंदर में सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1869 में हुआ था। इनके द्वारा जो पढ़ाई की गई वो लॉ की पढ़ाई की गई थी, वो भी इंग्लैंड में। फिर वो इंडिया आए थे।
1891 में। फिर अप्रैल 1893 में इन ये साउथ अफ्रीका चले गए थे और ख़ुद को वहाँ पे जो स्ट्रगल एक चल रहा था और ये अपार्थाइड जो मूवमेंट चल रहा था वहाँ पे, अपार्थाइड मूवमेंट क्या था, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था। साउथ अफ्रीका में भी जो है ना गोले गोरे और काले लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा वहाँ भेदभाव किया जाता था। तो उस भेदभाव से जो है ये भी स्ट्रगल कर रहे थे क्योंकि इनका रंग भी थोड़ा डाउन था, तो इनको भी वहाँ पे जो है ना ब्लैक पीपल कह के इनको बहुत सारी अपॉर्चुनिटी से बाहर रखा जाता था और इनके साथ भी उसी तरीके का व्यवहार किया जाता था जैसे कि और अन्य जो ब्लैक पीपल्स थे उनके साथ किया जाता था। तो वो ट्वेंटी ईयर्स तक जो थे ना वो इसके सफ़रर थे, बहुत ज़्यादा इनको भी परेशान होना पड़ा। फाइनली 1915 में वो भारत आए और फुल्ली इन्वॉल्व हो गए कि भारत में भी ये सारी चीज़ें तो चल ही रही थी क्योंकि ब्रिटिश भी यहाँ आए थे तो वो गोरे गोरे थे, हमारे इंडियंस थोड़े डाउन कलर के थे, तो उनको लगता था कि नहीं ब्लैक पीपल जो है मतलब पुअर पीपल, ब्लैक पीपल इस तरीके का चीज़ वो करते थे और ख़ुद को बहुत महान समझते थे। तो फिर उनको भी महात्मा गांधी जी को लगा कि ये हमारे देश में भी यही सारी चीज़ें चल रही है जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। महात्मा गांधी की बात करूँ तो वो अपना एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किए मूवमेंट का। सबसे पहला जो ये सत्याग्रह का एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किए वो चंपारण से किए। चंपारण कहाँ है? बिहार में है। और कब स्टार्ट हुआ इनके द्वारा? तो 1917। 1915 में वो भारत आ चुके थे, लेकिन सबसे पहला जो उनको लगा कि कहाँ से शुभ शुरुआत करना चाहिए तो शुभ शुरुआत जो वो किए थे वो बिहार के चंपारण से किए थे 1917 में। अब वहाँ पे क्या प्रॉब्लम थी? एक्चुअली वहाँ पे इंडिगो कल्टीवेशन को लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। इंडिगो कल्टीवेशन करने के लिए ब्रिटिशर्स जो थे ना वहाँ के पीजेंट को बहुत ज़्यादा फोर्स कर रहे थे कि आप इंडिगो का ही कल्टीवेशन करो, वो भी ज़्यादा एरिया में। लेकिन इसके कल्टीवेशन से ना ना फार्मर्स को कोई ज़्यादा फ़ायदा होता था, पीजेंट को कोई फ़ायदा नहीं होता था। पीजेंट को यहाँ पे जो है उसके उनकी खुद की जो है जो जितना वो कर्ज लिए थे वो वहाँ पे वापस नहीं दे पा रहे थे, उनके फैमिली का यहाँ पे लालन पालन नहीं हो पा रहा था। तो पीजेंट यहाँ पे जो है अपोज करते थे, वो यहाँ पे इंडिगो को कल्टीवेट नहीं करना चाहते थे। इंडिगो को कल्टीवेट जो कराया जा रहा था, पैदावार जो इसका बढ़ाया जा रहा था वो ब्रिटिशर्स के द्वारा किया जा रहा था क्योंकि उनकी अपनी खुद की यहाँ पे प्रॉफिट हो रही थी, लेकिन पीजेंट को इससे कोई भी प्रॉफिट नहीं मिल रहा था। इसी चीज़ से तंग आकर जो है उन्होंने यहाँ पे कुछ लीडर्स थे जो कि महात्मा गांधी को बुलाए और राजकुमार शुक्ला थे जो कि यहाँ पे गांधी जी को बुलाए बिहार में, और उनके बाद उनके द्वारा जो है यहाँ पे चंपारण सत्याग्रह स्टार्ट किया गया, जिसमें कि गांधी जी के द्वारा इस तरीके का ये सत्याग्रह था जिसमें कि इंडिगो कल्टीवेशन जो पीजेंट नहीं उगाना चाहते थे तो उनको इससे छुटकारा मिल गया। उसी के बाद आप देखो कि नेक्स्ट ईयर ही सत्याग्रह जो है खेड़ा में स्टार्ट हुआ गुजरात में, और अगेन वहाँ के पीजेंट्स को प्रॉब्लम किया जा रहा था और वहाँ पे जो लैंड टैक्स था बहुत ज़्यादा था और पीजेंट्स वहाँ पे जो है उनके क्रॉप फेलियर हो गए थे उस सीज़न में, यानी कि पूरी तरीके से उनका फसल बर्बाद हो गया था, तो वो टैक्स देने के लायक नहीं थे। यानी कि ब्रिटिशर्स क्या करते थे, लैंड का टैक्स लेते थे वो पीजेंट से, खाली उनको तो टैक्स ही चाहिए होता था, तो उनको इस चीज़ से मतलब नहीं था कि फसल बर्बाद हुआ क्या हुआ नहीं हुआ। ब्रिटिशर्स को क्या था कि नहीं भैया तुम्हारा फिक्स हो चुका है, तुमको इतना टैक्स देना है तो तुम लाओ टैक्स कहीं से भी लाओ।
तो ये उनका ज़बरदस्ती चल रहा था। अब गांधी जी जो है चंपारण के बाद गुजरात चले गए, वहाँ पे भी वो यहाँ पे जो है काफ़ी पीजेंट्स का काफ़ी साथ दिए और फिर उनको भी जो ये टैक्स देने से जो है छुटकारा दिए। इस स्ट्रगल के टाइम में सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है एक one of the trusted follower निकल कर आए गांधी जी के। 1918 में गांधी जी के द्वारा पहली बार ऐसा फास्ट लिया गया, वो भी डेथ तक, यानी कि फास्टिंग में चले गए और कुछ नहीं खाएंगे, जब तक मर नहीं जाते तब तक वो कुछ नहीं खाएंगे, क्योंकि अहमदाबाद अहमदाबाद मिल वर्कर्स के लिए, अहमदाबाद मिल जो वर्कर्स थे इनको भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है टॉर्चर किया जा रहा था, उनको यहाँ पे रिलीफ दिलाने के लिए गांधी जी के द्वारा फास्ट स्टार्ट किया गया। और फाइनली जो मिल ओनर थे ना वो यहाँ पे आ, उनकी डिमांड को, वर्कर्स की डिमांड को मान गए थे। ठीक है, तो इस तरीके से आप समझो कि 1917 में चंपारण सत्याग्रह हुआ, 1918 में यहाँ पे आपका जो है गुजरात में खेड़ा सत्याग्रह हुआ और उसके बाद जो है अहमदाबाद मिल वर्कर्स, जहाँ पे गांधी जी के द्वारा पहली बार डेथ फास्ट अनटू डेथ रखा गया। ऑन द होल आप देखोगे ये लोकल मूवमेंट था, यानी कि छोटे छोटे जगह पे था, जिससे कि महात्मा गांधी जो थे ना उस समय लोगों के लाइफ के करीब आ गए थे, यानी कि वो यहाँ पे लोगों से मिलते थे, बातें करते थे, तो उनको समझ में आ गया था कि ब्रिटिशर्स जो है किस तरीके से काम कर रहे हैं और ग्रास रूट लेवल पे क्या प्रॉब्लम थी ना, ये महात्मा गांधी जी समझ चुके थे। अब वो यहाँ पे मासेस के लीडर बन गए थे, क्योंकि तीन जगह वो जिस तरीके से ब्रिटिशर्स से अपना डिमांड जो पूरा करवाए ना, तो लोगों का ट्रस्ट इसमें इनमें बढ़ गया कि हाँ ये एक बंदा है जो कि हमें हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। इसके बाद आया 1919 में रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट जो था वो 1917 में आप देखो कि एक कंपनी, एक कमेटी का सेटअप किया गया था और इसके जो प्रेसिडेंटशिप थे वो सर सिडनी रॉलेट थे, जो कि यहाँ पे मिलिटेंट नेशनलिस्ट एक्टिविटीज़ को देख रहे थे। उन्हीं के बेसिस में यहाँ पे रॉलेट एक्ट को पास किया गया था मार्च 1919 में और ये सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल से पास किया गया। इस एक्ट के अनुसार क्या था ना कि किसी भी पर्सन को सस्पिशियस के, यानी कि अगर कोई संदेह लग रहा है कि ये किसी भी तरीके का यहाँ पे हिंसा फैलाएगा या फिर कोई भी तरीके का यहाँ पे ब्रिटिश के अगेंस्ट में काम करेगा, लोगों को भड़काएगा, चीज़ों को तोड़ फोड़ करेगा, तो इसको उठा के जेल में डाल दो, बिना किसी इंक्वायरी किए हुए, बिना किसी उनके ऊपर मुकदमा चले हुए उनको जो है जेल में डाल दो। तो ये एक था रॉलेट एक्ट, यानी कि ऐसा कानून था जिसमें कि लोगों को जो है ना सीधे उठाकर एक संदेह के बेसिस पे उनको उठाकर जो है जेल में डाल दिया जा रहा था। कोई भी अपील नहीं करना है, कोई भी पिटीशन जो है यहाँ पे फाइल नहीं किया जा रहा था। ये जो एक्ट था इसको ब्लैक एक्ट कहा गया। ये ध्यान रखिए, कई बार पूछा जाता है ब्लैक एक्ट किसको कहते हैं, तो ये रॉलेट एक्ट को ब्लैक एक्ट कहा जा और इसको वर्ल्ड वाइड जो है पूरी तरीके से, वर्ल्ड वाइड क्या बोलूँ, इंडिया में ही इसको अपोज किया जा रहा था। ऑल इंडिया हड़ताल जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया था इसी के लिए सिक्स अप्रैल 1919 में। सारे मीटिंग्स यहाँ पे जो है हुए थे पूरे ऑल ओवर द इंडिया में। महात्मा गांधी जी को भी दिल्ली में अरेस्ट कर लिया गया था। इनके साथ दो और लीडर थे पंजाब के डॉक्टर सत्यपाल और यहाँ पे डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, इनको भी अमृतसर से जो है अरेस्ट कर लिया गया था। तो इस तरीके से जो है अरेस्ट करने का इनका जो कार्यक्रम था वो तो ब्रिटिशर्स का चल ही रहा था। अब इन दोनों को अरेस्ट कर लिया गया था। उसके बाद आया जलियांवाला बाग मैसेकर, जो कि यहाँ पे थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन को हुआ। जलियांवाला बाग मैसेकर की अगर बात करूँ तो वो कब हुआ, डेट एकदम रट्टा मार लीजिए, आपको याद भी होगा। ये एक टर्निंग पॉइंट हो गया हमारे इंडियन फ्रीडम मूवमेंट के हिस्ट्री में। पंजाब में क्या था कि यहाँ पे जो दोनों सैफुद्दीन किचलू को यहाँ पे जो अरेस्ट कर लिया गया था, तो उन्हीं के लिए लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए थे। ये है जलियांवाला बाग। यहाँ पे वायलेंट सिचुएशन को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के द्वारा यहाँ पे हैंडेड ओवर किया गया जो एडमिनिस्ट्रेशन था मिलिट्री अथॉरिटी का, तो वो यहाँ पे जनरल डायर को दे दिया गया था। और उनके द्वारा यहाँ पे सारे पब्लिक मीटिंग को जो है बैन कर दिया गया और पॉलिटिकल लीडर्स को डिटेन कर लिया गया, यानी कि जेल में डाल दिया गया। थर्टीन अप्रैल जो कि बैसाखी का दिन था, हार्वेस्ट फेस्टिवल था, एक पब्लिक मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया गया जलियांवाला बाग में, यानी कि बहुत बड़ा गार्डन था ये। तो डायर के द्वारा यहाँ पे मार्च किया गया और बिना किसी वार्निंग के और सारे गेट को यहाँ पे जितने भी इस गार्डन के गेट थे सबको बंद करके जो है बिना किसी वार्निंग के इनके द्वारा ओपन फायर किया गया। यानी आप समझ सकते हो कि बहुत बड़ी भीड़ थी इस अमृतसर में और यहाँ पे एकदम खुले में जो है गोलीबारी की गई, पूरा ओपन फायर किया गया। इसमें बहुत सारे लोग जो है ना दस पंद्रह मिनट में ही सारे लोग यहाँ पे मर गए। और उसके बाद आप लोग देखो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो है लोगों की संख्या थी, जिसमें कि 379 पीपल्स जो थे वो यहाँ पे मारे गए थे, 1137 लोग जो है जख्मी हो गए थे। एक नेशन वाइड प्रोटेस्ट यहाँ पे आपका जो है मैसेकर के अगेंस्ट में ये चल रहा था, यानी कि ये इतना ज़्यादा घटिया ये काम किया गया था जनरल डायर के द्वारा। रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इसको नाइटहुड कहा गया, his knighthood as a protest. और ये ऐसा काम, ऐसा हुआ ना, यानी कि जनरल डायर के द्वारा ऐसा काम किया गया कि कोई भी लीडर को जो है बर्दाश्त नहीं हुआ। उसके बाद ये फ्रीडम स्ट्रगल का एक अलग ही मोड़ ले लिया गया। इसके बाद निकल कर आया खिलाफत मूवमेंट, यानी कि जो चीफ कॉज था खिलाफत मूवमेंट बनाने का वो ये था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो है टर्की की हार हो गई थी। एक हार्श टर्म देखने को मिला, यानी कि एक ट्रीटी ऑफ सेवर्स निकल कर आया नाइनटीन ट्वेंटी का, जिसमें कि मुस्लिम के द्वारा ये फेल्ट किया गया ना कि उनका बहुत ज़्यादा जो है इंसल्ट हुआ, यानी कि टर्की में पूरे मुस्लिम लीग थे तो मुस्लिम लोग का बहुत ज़्यादा इंसल्ट हुआ। तो होल मूवमेंट को यहाँ पे जो है ना मुस्लिम बिलीफ, यानी कि यहाँ पे किसके ऊपर था, तो जो मुस्लिम यहाँ पे खैलिफ के ऊपर जो बिलीव करते थे वो रिलीजियस हेड थे, उनके ऊपर ये यहाँ पे जो बिलीव करते थे उसके ऊपर ये मूवमेंट चला। जो इंडिया में मुस्लिम थे ना वो भी बहुत अपसेट थे ब्रिटिश के एटीट्यूड को लेके, जो वो टर्की के अगेंस्ट में थे। तो यहाँ पे जो इंडिया में मुस्लिम थे ना उनके द्वारा ये खिलाफत मूवमेंट जो है स्टार्ट किया गया। अब इस खिलाफत मूवमेंट में अगर हम लोग देखें तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, एम ए अंसारी, सैफुद्दीन किचलू और अली ब्रदर्स थे जो कि इनके प्रोमिनेंट लीडर्स थे। एक खिलाफत कमेटी को यहाँ पे बनाया गया, वो भी नाइन्थ नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर नाइनटीन नाइनटीन को, और होल कंट्री के द्वारा ये खिलाफत डे देखा गया। यानी कि खिलाफत डे कब मनाया गया, तो ये नाइनटीन अक्टूबर नाइनटीन नाइन्टी को। ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर को क्या हुआ कि एक जॉइंट कॉन्फ्रेंस हुआ था हिंदू और मुसलमान के बीच में, और इसमें जो चेयरमैनशिप था वो महात्मा गांधी के साथ पास में था। महात्मा गांधी जो थे ना वो काफ़ी इंटरेस्ट थे कि हिंदू और मुस्लिम को एक साथ लेकर आए, क्योंकि ये एक डिवाइड था लॉर्ड कर्जन के द्वारा जब पार्टीशन किया जा रहा था बंगाल में तो उनके द्वारा हिंदू मुस्लिम को जो है ना डिवाइड कर दिया गया था। तो ये चीज़ भी महात्मा गांधी जी समझ गए थे कि दो गुट यहाँ पे आपस में ही झगड़ते हैं, वो भी अपने रिलीजन को लेकर। तो महात्मा गांधी जी चाहते थे कि इन दोनों को यूनाइट कर दें, तो तभी हम लोग जो है ना अपने कंट्री के इंडिपेंडेंस को अचीव कर पाएंगे। खिलाफत मूवमेंट को यहाँ पे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ जो है इसको मर्ज कर दिया गया, जो कि गांधी जी का कब था तो 1920 में। इसी के साथ स्टार्ट हुआ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920 से 22 तक चला। महात्मा गांधी जी के द्वारा यहाँ पे स्टार्ट किया गया नॉन कॉपरेशन, यानी कि गांधी जी यानी कि अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को कॉपरेट नहीं करेंगे। और किसको लेकर, तो इनके द्वारा जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा जो रॉलेट एक्ट लाया गया था, जालियांवाला बाग मैसेकर हुआ और खिलाफत मूवमेंट हुआ, इन तीनों को देखते हुए अब यहाँ पे एक मिला के बड़ा सा संगठन बनाया गया जो कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था, यानी कि अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को कहीं से भी कॉपरेट नहीं किया जाएगा। इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा इसको अप्रूव भी किया, कब किया गया तो नागपुर सेशन में, जो कि दिसंबर 1920 में था। तो ये पूछा जाता है कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कौन से यहाँ पे सेशन में आपका अप्रूव किया गया, तो याद रखना है Nagpur, N for non, N for Nagpur. तो इस तरीके से याद रखिएगा, नॉन कॉपरेशन नागपुर सेशन में इसको पास किया गया। ये प्रोग्राम क्या था इसमें देखिए, सबसे पहले टाइटल्स को सरेंडर किया गया, ऑनरी पोजीशंस को सरेंडर किया गया, यानी कि जितने भी इंडियंस बड़े पोस्ट में थे ब्रिटिश के अंदर तो वो सब जो है उस पोस्ट को छोड़ दिए। उनको अगर कोई भी यहाँ पे टाइटल्स वगैरह दिया गया था तो वो सब यहाँ पे सरेंडर कर दिए। लोकल बॉडीज़ में जो उनका मेंबरशिप था उससे वो रिज़ाइन कर दिए। इलेक्शन को भी बाइकआउट कर दिए, जो कि यहाँ पे 1919 एक्ट के तहत प्रोविजन था। गवर्नमेंट के फंक्शंस यानी कि गवर्नमेंट का जो काम करने का तरीका था उसका वो सहमत नहीं करेंगे। कोर्ट को, गवर्नमेंट स्कूल को और कॉलेजेस को बाइकआउट करेंगे। फॉरेन गुड्स को यानी कि जो ब्रिटिशर्स का सामान था उसको यहाँ पे इस्तेमाल करने से बाइकआउट करेंगे। नेशनल स्कूल, कॉलेजेस और प्राइवेट जो पंचायत कोर्ट है उसको इस्टेब्लिश करेंगे, यानी कि अपने कंट्री का स्कूल बनाएंगे, अपने कंट्री का कॉलेज बनाएंगे और अपने यहाँ का पंचायत कोर्ट बनाएंगे। साथ ही अपने यहाँ का जो सामान है और खादी जो सामान है ना उसको हम लोग यहाँ पे पॉपुलराइज करेंगे, उसको इस्तेमाल करने के लिए हम लोग जो है आगे लेकर आएंगे। इस मूवमेंट में आप देखो कि महात्मा गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था और बाद में कुछ और लीडर्स थे, इन्फ्लुएंशियल पर्सन्स थे जो कि यहाँ पे उनको फॉलो किए और अपने भी जो भी पोस्ट और टाइटल थे वो सारी चीज़ें जो है लौटा दिए। स्टूडेंट भी जो है गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से बाहर निकल कर आए। नेशनल स्कूल्स जैसे कि काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, जामिया मिलिया इस्लामिया जो है अपने कंट्री में इस्टेब्लिश किया गया। ये तीन विद्यालय यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया जिससे कि हमारे कंट्री के बच्चे जो है यहाँ पे पढ़ सके। सारे प्रोमिनेंट लीडर जो हमारे कंट्री के थे वो अपना खुद का जो लीगल प्रैक्टिस था वो सब छोड़ दिए। लेजिस्लेचर को भी बाइकआउट किया गया। कोई भी जो कांग्रेस के लीडर थे ना वो यहाँ पे सामने नहीं आए थे कि इलेक्शन को कंटेस्ट करेंगे। 1921 में क्या हुआ कि मास डिमॉन्स्ट्रेशंस देखने को मिला प्रिंस ऑफ वेल्स के अगेंस्ट में। वो यहाँ पे इंडिया के टूर में आए थे।
तो यहाँ पे प्रिंस ऑफ वेल्स जो थे उनके अगेंस्ट में यहाँ पे बहुत ज़्यादा मास डिमॉन्स्ट्रेशन हुआ। गवर्नमेंट जो है इनको रीस्टोर करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग मेजर्स लेकर आई। बहुत सारे लीडर्स को यहाँ पे अरेस्ट किया गया। ब्रिटिश गवर्नमेंट करती क्या थी, जब वो देखती थी कि हाँ इंडियंस बाहर निकल कर आ गए हैं, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहे, तेज़ बन रहे, तो वो क्या करते थे ना कि सबको उठा के जेल में डाल देते थे, क्योंकि उसके बाद तो जेल को तोड़ के कोई नहीं निकल पाता था। तो इसलिए ये सबसे आसान तरीका होता था ब्रिटिशर्स के लिए। तो वो सारे लीडर्स को अरेस्ट कर लेते थे जो आगे चल चल के बहुत ज़्यादा भाषण देते थे। और साथ ही जो कांग्रेस और खिलाफत कमेटी थे उनको भी इलीगल कह दिया गया। और इस बहुत सारे जगह पे बॉन फायर हुआ, यानी कि फॉरेन कपड़े को जलाया गया। जो मैसेज है स्वदेशी का वो पूरी तरीके से स्प्रेड हुआ। बहुत सारे हाउस होल्ड जो है ना वो यहाँ पे कपड़े सिलने लगे, वो भी चरखा के हेल्प से। तो लोग जो है अपने घर में ही कपड़े बनाने लगे थे चरखा के हेल्प से। बट होल मूवमेंट जो था ना वो पूरा बंद हो गया कब, इलेवेंथ ऑफ फरवरी 1922 को गांधी जी के द्वारा, जब चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि यूपी का है। उसमें 5 फरवरी को जो है ना कुछ गुट जो थे बहुत ही गुस्सा वाले गुट थे, तो वो पुलिस स्टेशन के ऊपर जो है आग लगा दिए, यानी कि पुलिस स्टेशन में आग लगा दिए। कुछ पुलिसकर्मी भी वहाँ पे जल के मर गए थे। 22 पुलिस थे जो, जो कि जल के मर गए थे। उसके कारण जो है महात्मा गांधी जी, क्योंकि ऐसा वो नहीं चाहते थे कि कहीं पे भी हिंसा हो, झड़प हो, वो शांति के शांति से वो काम करना चाहते थे। लेकिन इस तरीके का जब काम हो गया तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को ले लिया गया। और ये कई बार पूछा जाता है कि कौन से ऐसे कांड के कारण महात्मा गांधी जी जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिए थे, तो ये है चौरी चौरा इंसिडेंट जो कि फिफ्थ ऑफ फरवरी 1922 को हुआ था। और गांधी जी के द्वारा इसको ऑफ कर दिया गया था कब, तो कॉल्ड ऑफ कर दिया गया था इलेवेंथ फरवरी 1922 को। ठीक है, बहुत सारे जो टॉप लीडर्स थे हमारे कंट्री के वो यहाँ पे सडन सस्पेंड हो गए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से। महात्मा गांधी जी को भी इसके बाद जो है ना टेंथ ऑफ मार्च 1922 को अरेस्ट कर लिया गया। अब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का महत्व क्या था ये समझिए। ये एक रियल मास मूवमेंट था, यानी कि यहाँ पे different section of Indian society जो चाहते थे हम लोग वही चीज़ें यहाँ पे हुई कि हर एक लोग यहाँ पे आए, पीजेंट आए, वर्कर्स आए, स्टूडेंट आए, टीचर्स आए, विमेन आए, सब यहाँ पे पार्टिसिपेट किए। साथ ही नेशनलिज्म का जो यहाँ पे फंडा था वो सारी जगह ये स्प्रेड हुआ, एवरी कॉर्नर ऑफ इंडिया में ये स्प्रेड हुआ। और उसके बाद अगर हम लोग देखें तो ये हाइट था, हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी यहीं से निकल कर आई। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देखो कि जो इच्छा थी वो यहाँ पे बाहर निकल कर आई, लोग जो है ना सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी हो गए थे। उसके बाद निकल कर आए स्वराज पार्टी। तो जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को सस्पेंड कर दिया गया, इससे क्या हुआ ना कि कांग्रेस के अंदर ही यहाँ पे विभाजन हो गया। यानी कि गया सेशन में बात करें जो कांग्रेस का हुआ था दिसंबर 1922 में, तो कुछ लीडर जैसे मोतीलाल नेहरू, चित्तरंजन दास जो है एक अलग गुट बना लिए और उनको यहाँ पे क्या कहा गया, स्वराज पार्टी। वो अपना अलग ऑर्गेनाइजेशन बना लिए थे ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद। और यहाँ पे कौन-कौन थे तो ये पूछा जाता है मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास। कब बनाए थे तो फर्स्ट ऑफ जनवरी 1923। हर एक डेट को आपको मगअप करना होगा, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। अगर आप लोग STATE_PSC देते हो तो डायरेक्टली आपसे डेट पूछा जाता है, या फिर UPSC में भी इस तरीके का टफ करने के लिए डेट पूछ लिया जाता है, तो डेट आपको याद करना है। स्वराजिस्ट जो है वो यहाँ पे चाहते थे कि काउंसिल इलेक्शन को कॉन्टेस्ट करें और गवर्नमेंट को जो है ना यहाँ से उखाड़ फेंके। लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो इलेक्शन था उसको भी यहाँ पे नवंबर 1923 में हुआ था। स्वराज पार्टी जो है वो अपनी सक्सेस को गेन कर रहे थे, यानी कि इनका जो यहाँ पे आ, सोच था वो आगे बढ़ते जा रहा था, काफ़ी ज़्यादा सक्सेस भी मिल रहा था। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में मोतीलाल नेहरू जो थे वो यहाँ पे इस पार्टी के लीडर बन गए और वहीं बंगाल में अगर देखें तो पार्टी को जो हेड कर रहे थे वो सी आर दास कर रहे थे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक तो स्वराज पार्टी में आपके सी आर दास है, साथ ही मोतीलाल नेहरू है, लेकिन मोतीलाल नेहरू जो थे वो यहाँ पे पार्टी के लीडर बन गए थे, लेकिन बंगाल में कौन लीडर बने थे तो बंगाल में जो है यहाँ पे चितरंजन दास यहाँ पे लीडर बन गए थे। स्वराज पार्टी की बात करें तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा काम किया गया था लेजिस्लेटिव काउंसिल में। इनके द्वारा डिमांड किया गया था कि एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को इंडिया में सेटअप करना है और बहुत सारी चेंजेस लेकर आना है। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 था तो उसमें चेंजेस लेकर आना है। पार्टी यहाँ पे जो है ना इंपॉर्टेंट रेजोल्यूशन को भी पास कर सकते हैं, वो भी इस गवर्नमेंट के अगेंस्ट में। जब यहाँ पे कमेटी बनाई गई जो कि होम मेंबर के द्वारा यहाँ पे जो अलेक्जेंडर मुदीमैन थे उनके द्वारा ये चेयर्ड किया जा रहा था, तो यहाँ पे कंसीडर किया गया कि एक सिस्टम ऑफ डायरकी होना चाहिए एज ए प्रॉपर, ठीक है। तो फिर उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखो कि after the passing away of Chittaranjan Das, जो कि इनकी मृत्यु हो गई थी जून 2020, 1925 में, तो जो स्वराज पार्टी था ना वो थोड़ा वीक होने लगा, क्योंकि एक लीडर की अगर यहाँ पे डेथ हो गई तो अकेले जो है यहाँ पे मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा इसको नहीं संभाल पाया गया। उसके बाद आया साइमन कमीशन 1927 में। तो जो 1919 का एक्ट था ना, इसमें एक प्रोविज़न था, यानी कि 10 साल के बाद ये लैप्स हो जाएगा। तो ये रिव्यू कमीशन था जिसको कि अपॉइंट किया गया, वो देखने आया था सारी चीज़ों को ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा 2 साल के लिए। तो इसको साइमन कमीशन कहा जाता था, यानी कि इनका नाम कौन, इनके चेयरमैन के नाम पे था, यानी कि सर जॉन साइमन थे वो। सारे मेंबर्स जो थे वो इंग्लिश मैन थे, इसमें कोई भी इंडिया का मेंबर नहीं था। अब इंडिया के लिए वो कानून बनाने आ रहे हैं, लेकिन उस कमीशन में कोई भी इंडिया नहीं था। इस चीज़ को लेके इंडियंस भड़क उठे, सारे लीडर्स भड़क उठे कि आप हमारे लिए कानून बना रहे हो, लेकिन आप लोग इंडियंस को रखोगे ही ना, क्योंकि इंडियंस ही जानते हैं कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, किसके लिए किस तरीके का कानून बनाने की ज़रूरत है, आप लोगों को क्या पता है। तो इस चीज़ों से जो है ना यहाँ पे इंडियंस भड़क उठे। उसके बाद फेथफुल डे थर्ड फरवरी 1928 को जब कमीशन यहाँ पे बॉम्बे पहुँचे तो एक बहुत बड़ा हड़ताल था पूरे कंट्रीज़ में देखने को मिला और इनको एक काला झंडा दिखाया जा रहा था और बोला जा रहा था साइमन गो बैक, यानी कि आप वापस जाओ, आपको ज़रूरत ही नहीं है हमारे कंट्रीज़ को देखने का, यहाँ पे लोगों से बातचीत करने का, क्योंकि आपके आपके कमीशन में सारे सेवन पीपल्स जो थे वो इंग्लिश मैन थे, कोई भी इंडियंस को इंक्लूड नहीं किया गया था, इसलिए इंडियंस इनका जो है बहिष्कार कर रहे थे। लाहौर में कुछ स्टूडेंट्स जो है वो large anti Simon commission demonstration लेकर आए थे, वो भी 30 अक्टूबर 1928 को, और इसके लीडर जो थे वो लाला लाजपत राय थे। इस डेमोन्स्ट्रेशन में क्या हुआ कि लाला लाजपत राय जो थे वो सीरियसली इंजर्ड हो गए, क्योंकि पुलिस वगैरह क्या करती थी, कोई भी मूवमेंट निकलता था तो उसको रोकने के लिए वो लाठी चार्ज करते थे, बहुत बेरहम तरीके से मारती थी, उसके बाद जो है जेल में डाल देती थी। तो इस लाठी चार्ज में जो है लाला लाजपत राय जी की मौत हो गई।
और यहाँ पे आप लोग देखो कि जो रिपोर्ट था साइमन कमीशन का, उसको 1930 मई में पब्लिश किया गया था। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट किया गया था और डायरकी जो है वो यहाँ पे अनसक्सेसफुल हो गया। डायरकी क्या होता है? डायरची भी बोलते हैं, डायरकी भी कहते हैं, आप लोग जिस तरीके से भी इसको प्रोनाउंस करो। तो इसका मतलब होता है कि two government, two government rule, ठीक है। इसके बाद आया नेहरू रिपोर्ट 1928 का। तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो लॉर्ड यहाँ पे बिकनहेड थे, उनके द्वारा इंडियंस को चैलेंज किया गया कि कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोड्यूस किया जाएगा और ये सबके लिए एक्सेप्टेबल होगा। तो ये जो चैलेंज था ये कांग्रेस के द्वारा एक्सेप्ट किया गया। फिर उसके बाद ऑल पार्टी मीटिंग हुई 28 ऑफ फरवरी 1928 को। तो कमेटी जो थी ना वो आठ की कमेटी थी जो कि बनाई गई और यहाँ पे फ्यूचर में इंडिया का क्या संविधान होगा उसका ब्लूप्रिंट यहाँ पे बनाया गया। इसको जो हेड कर रहे थे वो यहाँ पे मोतीलाल नेहरू हेड कर रहे थे और जो रिपोर्ट यहाँ पे पब्लिश किया गया था कमेटी के द्वारा, तो इसी रिपोर्ट को यहाँ पे नेहरू जी के नाम पे रखा गया था, जो कि नेहरू रिपोर्ट कहते हैं। अब नेहरू रिपोर्ट में कुछ इनका डिमांड था कि हमारे संविधान में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो सबसे बड़ी बात थी कि इनके द्वारा जो डिमांड किया गया वो डोमिनियन स्टेटस का किया गया, यानी कि नेक्स्ट स्टेप में जो है एकदम डोमिनियन स्टेटस मिलना चाहिए। फुल रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होनी चाहिए सेंटर में। प्रिंस प्रोविंसेस को, जैसे आज के डेट में हमारे यहाँ 28 स्टेट है तो उस समय प्रोविंसेस हुआ करता था प्रांत, तो उसकी ऑटोनॉमी होनी चाहिए। क्लियर कट डिवीजन होना चाहिए पावर का, वो भी स्टेट और प्रोविंसेस में। बाई कैमलर लेजिस्लेचर होना चाहिए सेंटर में। बाई कैमलर लेजिस्लेचर कहने का मतलब है कि जो हमारा पार्लियामेंट है उसमें दो सदन होनी चाहिए, एक तो है लोकसभा, दूसरी राज्यसभा, तो इस तरीके का होना चाहिए सेंटर में। वहीं अगर हम लोग देखें मुस्लिम लीग के जो लीडर थे मोहम्मद अली जिन्ना, वो यहाँ पे जो है अपने मुस्लिम के इंटरेस्ट के लिए आगे निकल कर आए। जिन्ना चाह रहे थे कि all India conference of Muslim है, जहाँ पे यहाँ पे 14 पॉइंट्स रखा गया था मुस्लिम लीग का डिमांड, यानी कि ये सारी जो डिमांड थी नेहरू की, उनसे यहाँ पे मुस्लिम वाले जो थे वो यहाँ पे संतुष्ट नहीं थे, तो वो अपना खुद का 14 डिमांड लेकर आए थे जो कि मुस्लिम लीग डिमांड कहा जा रहा था। उसके आगे अगर देखें तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुआ जो कि 1930 से 34 तक चला, यानी कि रेस्टलेस का पूरा माहौल हो चुका था। सब जगह आप लोग देखो कि लोग जो है वो दंगे कर रहे थे, ये कर रहे थे। एनुअल सेशन जो कांग्रेस का था वो यहाँ पे लाहौर में हुआ 1929 में। इस सेशन में क्या हुआ, इसको जवाहरलाल नेहरू यहाँ पे प्रिसाइड कर रहे थे, तो यहाँ पे एक पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन लाया गया, यानी कि पूरी तरीके से हम लोग को जो है इंडिपेंडेंस चाहिए, आधा आधा नहीं पूरा इंडिपेंडेंस चाहिए। गवर्नमेंट जो थी वो यहाँ पे फेल्ड हो गई थी नेहरू के रिपोर्ट को एक्सेप्ट करने में। नेहरू की रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं किया गया, इनका जो डिमांड था वो धरा के धरा रह गया। तब उसके बाद जो है कांग्रेस गुस्सा हो गई और उसके बाद जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट निकल कर आया। कांग्रेस के द्वारा इसको जो है 26 जनवरी 1930 को डे ऑफ इंडिपेंडेंस जो है ये डिक्लेयर किया गया था। आज के डेट में जो 26 जनवरी को हम लोग यहाँ पे रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं तो ये सबसे पहले जो है 1930 में ही डे ऑफ इंडिपेंडेंस जो है यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया था। तब से 26 जनवरी को हम लोग यहाँ पे डे ऑफ इंडिपेंडेंस हर साल जो है उसके बाद यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता था। फिर दांडी मार्च स्टार्ट हुआ। यहाँ पे आप लोग देखो कि ये स्टेज जो था वो सेकंड मेजर स्ट्रगल था जो कि कांग्रेस के द्वारा स्टार्ट किया गया। 12 मार्च को 1930 को गांधी जी के द्वारा एक फेमस मार्च स्टार्ट किया गया जो कि दांडी के लिए। 79 फॉलोअर्स थे यहाँ पे। और ये क्यों स्टार्ट किया गया? क्योंकि गांधी जी एक सॉल्ट लॉ को जो है ना वो उसको ब्रेक करना चाहते थे, यानी कि नमक बनाने के ऊपर सरकार जो बहुत ज़्यादा यहाँ पे कानून बनाई थी और टैक्स ले रही थी उसको यहाँ पे ब्रेक करना चाह रहे थे। कोस्ट ऑफ दांडी यानी कि दांडी के तट में कब पहुँचे? तो निकले थे 12 मार्च 1930 को, पहुँचे 5 अप्रैल 1930 को। ठीक है, 200 माइल्स वो यहाँ पे डिस्टेंस कवर किए और 6 अप्रैल को उनके द्वारा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है वो फिर से स्टार्ट किया गया। कब? जब उनके द्वारा नमक बनाकर नमक के कानून को तोड़ा गया तब। नाइन्थ अप्रैल महात्मा गांधी जो है मूवमेंट के जो प्रोग्राम थे उसको यहाँ पे लेकर आए, जिसमें कि साल्ट बनाना हर एक विलेज में जो था वो था, यानी कि इसमें अगर सॉल्ट लॉ लग रहा है तो उसको वायलेट करना है। विमेंस के द्वारा यहाँ पे जो है ना लिकर, ओपियम और फॉरेन क्लोथ को जो है छोड़ दिया गया, वो इसका अपोज कर रही थी। बोन फायर हो गया, यानी कि फॉरेन कपड़ों को जलाया जा रहा था और अपने कपड़े बनाए जा रहे थे चरखा का इस्तेमाल करके। बाइकआउट हो रहा था स्कूल और कॉलेजेस का। तो ये सारी चीज़ें चलते जा रही थी, फिर से स्टार्ट हो गया था ये सारी चीज़ें। मूवमेंट जो था वो कंट्री के सारे पार्ट्स में स्प्रेड हो चुका था। बच्चे हो, वर्कर्स हो, फार्मर्स हो, विमेंस हो, सब इस मूवमेंट में पूरा पार्टिसिपेट कर रहे थे और एक ग्रेट इंथुसियाज्म देखने को मिल रहा था, यानी कि सब उत्साह के साथ यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे थे। फिर आया round table conference. British government के द्वारा एक स्ट्रैटेजी लाया गया कि ठीक है चलो सब तो यहाँ पे अगेंस्ट में आ रहे हैं, बार बार ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में वो लोग मूवमेंट कर रहे हैं इंडिया वाले, तो ब्रिटिशर्स लास्टली सोचे कि चलो ठीक है मना कर यहाँ पे बात करते हैं, बात विचार करके जो है देखते हैं कि इंडियंस कैसे हमें हमसे जो है मानेंगे। तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था नवंबर नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन थर्टी में, वो भी लंदन में हुआ था, बट यहाँ पे कोई भी कांग्रेस जो थे ना उसमें पार्टिसिपेट करने से मना कर दिए। फिर अगला हुआ अगले साल जनवरी 1931 में, तो यहाँ पे चाहते थे कि कांग्रेस के कोई लीडर आए जो कि बात करें। तो यहाँ पे क्या हुआ कि एट ऑफ मार्च 1931 को गांधी इरविन पैक्ट को साइन किया गया। यानी कि इस पैक्ट के तहत क्या था कि महात्मा गांधी एग्री हो गए थे कि वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को सस्पेंड कर देंगे और सेकेंड राउंड टेबल पे वो पार्टिसिपेट करेंगे। सितंबर 1931 में second round table conference London में हुआ था और गांधी जी के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया था। उसके बाद वो इंडिया आ गए, लेकिन यहाँ पे काफ़ी डिसअपॉइंटेड थे क्योंकि कोई भी यहाँ पे एग्रीमेंट जो थी ना, यानी कि पूरी तरीके से जो डिमांड था कंप्लीट इंडिपेंडेंस का, उसके ऊपर एग्रीमेंट नहीं हुआ था। यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए ब्रिटिशर्स जो थे वो राज़ी नहीं थे। तो इससे महात्मा गांधी जी जो है गुस्सा होकर वापस आ गए, डिसअपॉइंटेड थे इंडिया में और वापस आ गए वो। फिर अगला यहाँ पे 1932 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को फिर से वो स्टार्ट कर दिया, क्योंकि वो माने तो इसीलिए थे ना कि चलो ठीक है ब्रिटिशर्स हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस ही दे देंगे तो हम लोग सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को नहीं आगे चलाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ब्रिटिशर्स तो वहाँ पे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी जो है वहाँ पे पार्टिसिपेट करने के बावजूद भी वो यहाँ पे कॉपरेट नहीं किए। तो फिर महात्मा गांधी जी जो है वापस से इसको स्टार्ट कर दिया। गवर्नमेंट का जो रिस्पॉन्ड था वो यहाँ पे क्या किया कि महात्मा गांधी को पहले अरेस्ट किए, सरदार पटेल को अरेस्ट किए और यहाँ पे कांग्रेस पार्टी के ऊपर बैन लगा दिया गया। फिर आए यहाँ पे पूना पैक्ट जो कि 1932 का था। 1930 में डॉक्टर अंबेडकर जो थे वो यहाँ पे नेशनल स्टैट्यूर के लीडर थे, तो उनके द्वारा यहाँ पे डिप्रेस्ड क्लास को काफ़ी ज़्यादा जो है देखा जाता था, क्योंकि वो बचपन से काफ़ी ज़्यादा सहे हैं, क्योंकि वो शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते थे, तो उनको उनके साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव हुआ भेदभाव हुआ था, तो वो आगे इस चीज़ को नहीं बढ़ाना चाह रहे थे, तो इसलिए डिप्रेस्ड क्लास को यहाँ पे वो और ज़्यादा बढ़ाना चाहते थे, यानी कि उनकी उनके लेवल को बढ़ाना चाहते थे, उनके कंडीशंस को अच्छा करना चाहते थे। तो उनका डिमांड था एक सेपरेट इलेक्टोरेट होना चाहिए डिप्रेस्ड क्लास के लिए भी। 16 अगस्त 1932 को जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे रामसे मैकडोनल्ड, उनके द्वारा अनाउंसमेंट किया गया कि एक कम्युनल अवार्ड दिया जाएगा। इस अवार्ड के अकॉर्डिंग क्या था कि जो डिप्रेस्ड क्लास है उनको एक सेपरेट कम्युनिटी कहा जाएगा और यहाँ पे प्रोविज़न रखा जाएगा कि एक सेपरेट इलेक्टोरेट होना चाहिए उनके लिए, यानी कि वो अपना अलग से काम करें और उनको एक अलग से कम्युनिटी देखा जाएगा। अब महात्मा गांधी जी लगे थे सबको एकजुट करने में, यूनिटी करने में, लेकिन जब महात्मा गांधी जी ये देखे कि ये क्या हो रहा है, हमारे यहाँ हमारे कंट्री का एक तख्ता को अलग किया जा रहा है, ब्रिटिशर्स तो चाहते ही थे कि अलग अलग कर दे, तो इसलिए उस वो इस चीज़ में रेडी हो गए। लेकिन महात्मा गांधी जी को लगा कि नहीं, फिर से हमारे कंट्री में ये डिवीजन आएगा, तो वो इसके अगेंस्ट में हो गए कि इस तरीके का कम्युनल अवार्ड नहीं देना है, इस तरीके से हमारे इंडियंस को कहीं से भी डिवाइड नहीं करना है, किसी भी बेसिस पर डिवाइड नहीं करना है। और वो इस चीज़ को रोकने के लिए फिर से यहाँ पे फास्ट अनटू डेथ में चले गए। पहला कब गए थे? पहला गए थे अहमदाबाद में, सॉरी सॉरी पहला गए थे खेड़ा में, नहीं नहीं अहमदाबाद <laughs> मैं ही कंफ्यूज हो गए। पहला गए थे अहमदाबाद मिल्क वर्कर में जो फास्ट अनटू डेथ। दूसरा वो यहाँ पे कम्युनल अवार्ड के अगेंस्ट में चले गए। और कब कहाँ पे वो ये काम कर रहे थे? यरवदा जेल में ट्वेंटी सितंबर 1932 को। फाइनली एक एग्रीमेंट यहाँ पे आया डॉक्टर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में। इसी एग्रीमेंट को साइन किया गया, पूना पैक्ट कहा जाता है क्योंकि पुणे में किया गया। यरवदा जेल कहाँ है? पुणे में। ये वही है जहाँ पे संजय दत्त भी रहे थे, तो इसलिए ये याद रखिएगा ऐसे। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उनके द्वारा इसको अप्रूव कर दिया गया। और लास्टली जो है अकॉर्डिंग इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो 148 सीट्स जो है वो डिफरेंट प्रोविंशियल लेजिस्लेचर जो है वो रिजर्व किया गया डिप्रेस्ड क्लास के लिए, और 71 था लेकिन इसको बढ़ा के 148 कर दिया गया। फिर थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ 1932 के एंड में। कांग्रेस जो थे ना वो यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं किए थे। मार्च 1933 में क्या हुआ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा एक वाइट पेपर इशू किया गया, जो कि यहाँ पे आप लोग देखो एक बेसिस बन गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को इनैक्ट करने के लिए। फिर उसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, नेशनल मूवमेंट हुआ। 1937 में देखिए तो इलेक्शन यहाँ पे कंडक्ट कराया गया था according to government of India act 1935 के तहत। तो जो कांग्रेस मिनिस्टर्स थे उनको यहाँ पे बनाया गया सेवन स्टेट्स में। और फर्स्ट ऑफ सितंबर 1939 में क्या हुआ कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर यहाँ पे हो गया था, तो ये 45 तक चला था। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थे वो इन लोगों से यानी कि इंडिया के लोगों से कंसल्ट किए बिना जो थे ना वो वॉर में इंक्लूड हो गए थे। और कांग्रेस जो थे ना वो यहाँ पे इसको अपोज कर रहे थे। और इस समय जो आप लोग देखोगे कि कांग्रेस मिनिस्ट्रीज जो थे प्रोविंसेस में उनके द्वारा रिज़ाइन किया गया था ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर को। और मुस्लिम लीग जो इसी दिन को क्या यहाँ पर सेलिब्रेट कर रहे थे, तो डिलीवरेंस डे के फॉर्म में वो इसको सेलिब्रेट कर रहे थे। किस दिन को? तो 12 दिसंबर 1939 को। मार्च 1940 में क्या हुआ कि मुस्लिम लीग के द्वारा डिमांड किया गया कि अब बहुत हो गया, अब हमें अपना अलग कंट्री चाहिए, पाकिस्तान का डिमांड करना स्टार्ट कर दिए। तो यहाँ से आप लोग देखो कि अलग होना स्टार्ट हो गया, यानी कि 1940 मार्च में पहली बार मुस्लिम लीग के द्वारा एक अपना कंट्री यानी कि पाकिस्तान की वो डिमांड करना स्टार्ट कर दिए। फिर उसके आगे निकल कर आए इंडिविजुअल सत्याग्रह, तो इसको समझिए। सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था, द्वितीय विश्व युद्ध, तो यहाँ पे इंडियंस के कॉपरेशन को सिक्योर करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा 8 अगस्त 1940 को अनाउंसमेंट किया गया, जिसको कि अगस्त ऑफर कहा जाता है। क्योंकि ब्रिटिशर्स चाहते थे कि इंडिया थोड़ा शांत रहे, क्योंकि इंडियंस जो है हमेशा रोड पे निकल कर आते थे, सब कुछ जलाना स्टार्ट करते थे, सब कुछ फेंकना स्टार्ट करते थे। तो ब्रिटिशर्स इससे तंग आ गए थे, क्योंकि बार बार कितने लोगों को मारेंगे, कितने लोगों को जेल में डालेंगे। तो वो चाहते थे कि चलो इंडियंस को भी एक लॉलीपॉप दे दे, एक होता है ना कि लो भाई झुनझुन लो, तुम इसी के साथ खेलो और हम लोग को जो करना है हम लोग तो करेंगे। तो इसी के रूप में अगस्त ऑफर लाया गया। अगस्त ऑफर जो था ना, यहाँ पे क्या था कि इंडियंस को कहा गया कि ठीक है, एक नया संविधान सेटअप करेंगे आप लोग के लिए। लेकिन गांधी जी इससे सेटिस्फाइड नहीं थे, क्योंकि अब तो अति हो गया था, कहीं भी भैया तुम मेरा साथ नहीं दे रहे हो, अब अल्टीमेटली तुम साथ देने के लिए कैसे रेडी हो गए। तो इस ऑफर्स के साथ जो है ना गांधी जी यहाँ पे सेटिस्फाइड नहीं हुए और उनके द्वारा यहाँ पे इंडिविजुअल सत्याग्रह जो है वो लॉन्च किया गया। इंडिविजुअल सत्याग्रह वो लिमिटेड था, सिम्बॉलिक था, नॉन वायलेंट था अगेन। और ये जो है महात्मा गांधी जी के द्वारा जो है छोड़ दिया गया था कि वो चूज़ करेंगे कि कौन इसमें सत्याग्रहीज होंगे। तो सबसे पहले जो थे वो वो यहाँ पे आचार्य विनोबा विनोबा भावे थी, ठीक है, विनोबा भावे थे, ये याद रखिएगा। यहाँ पे आप लोग चित्र भी देख सकते हो। इनको जो है ना तीन मंथ के लिए इम्प्रीजमेंट दे दिया गया, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू सेकंड यहाँ पे थे, फिर इनको भी उठा के जेल में डाल दिया गया, इनको भी चार महीने के लिए बंद कर दिया गया। इंडिविजुअल सत्याग्रह इसी तरीके से पंद्रह महीने के लिए चला। कई बार पूछा जाता है कितने महीने के लिए चला, तो पंद्रह महीने के लिए चला। कौन थे पहले? आचार्य विनोबा भावे। सेकंड कौन थे? तो यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू, याद रखिएगा एक एक बात। उसके बाद आया क्रिप्स मिशन 1942। वाइसराय जो थे उस समय लॉर्ड लिनलिथगो, इनके द्वारा एग्जीक्यूटिव काउंसिल को थोड़ा एक्सपेंड किया गया। यहाँ पे पांच और इंडियंस को इंक्लूड किया गया जुलाई 1941 में। इसी के साथ जब वॉर टाइम इंटरनेशनल सिचुएशन बर्बाद हो रही थी तो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थे ना वो यहाँ पे काफ़ी एफर्ट्स लगा रहे थे कि इंडियन कॉपरेशन को यहाँ पे सिक्योर करे। तो उसके लिए यहाँ पे सर स्टेफर्ड क्रिप्स को भेजा गया इंडिया में कि कॉपरेट करने के लिए कि इंडियंस को जो है ना वो उनकी जो डिमांड है उसको देख लीजिए। तो यहाँ पे जो ये सर स्टेफर्ड क्रिप्स जो आए थे वो twenty third of March nineteen forty two का आए थे, जिनको यहाँ पे क्रिप्स मिशन कहा जाता है। अगेन डेट याद रख लीजिएगा। मेन रिकमेंडेशन क्या था क्रिप्स के द्वारा, क्या कहा गया कि प्रॉमिस किया गया इंडिया को कि आपको डोमिनियन स्टेटस देंगे, यानी कि आधा आधा आपको स्टेटस देंगे, पूरा फुल इंडिपेंडेंसी आपको नहीं मिलेगा।
माइनॉरिटीज़ जो थे उसको प्रोटेक्ट किया जाएगा। अलग से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई जाएगी जिसमें कि रिप्रेजेंटेशन होगा प्रिंसली स्टेट का। साथ ही एक प्रोविज़न दिया गया जिसमें कि यहाँ पे ब्रिटिश इंडिया का प्रोविजंस होगा कि वो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करने के लिए प्रिपेयर नहीं है, ठीक है। इधर कि यहाँ पे प्रेजेंट करे कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस को या फिर यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को अपने आप में ही फ्रेम करें। मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कंट्री के थे ना, वो क्रिप्स के प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिए। रिजेक्ट तो होना ही था क्योंकि पहले ही लाइन में लिखा था कि डोमिनियन स्टेटस देंगे, और मैं क्या कही थी कि वो ब्रिटिशर्स क्या चाहते थे कि इंडियंस को बेवकूफ़ बनाना, खाली झुनझुन पकड़ा दीजिए, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बेवकूफ़ बनाना था। गांधी जी समझ गए कि ये क्रिप्स जो आया है ये हमें बेवकूफ़ बनाने आया है, इसको भी बाइकआउट करो, इसको भी छोड़ो, इसको भी कैंसिल करो। गांधी जी के द्वारा कहा गया कि ये जो क्रिप्स का प्रपोजल है ना, ये पोस्ट डेटेड चेक है, ठीक है। तो याद रखिएगा, पूछा जाता है कि पोस्ट डेटेड चेक किसको कहा गया, क्रिप्स के प्रपोजल को। साथ ही आप लोग देखो इसके बाद क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट हुआ 1942 से 44 तक। क्रिप्स मिशन जो है वो फेल हो गया, वो इंडिया इंडियंस को बेवकूफ़ नहीं बना पाया। तो इसी के साथ आप लोग देखो कि यहाँ पे गांधी जी के द्वारा जो है अब करो और मरो का यहाँ पे नारा दिया गया, डू एंड डू और डाई, यानी कि या तो ऐसा कर जाओ कि अब इंडिया को इंडिपेंडेंस दिला ही दो या तो मर जाओ, यही दो काम यहाँ पे कहा गया। स्टार्ट हुआ कब से, तो ये बॉम्बे में ये पास हुआ क्विट इंडिया मूवमेंट 8 अगस्त 1942 को, ठीक है। क्विट इंडिया रिजोल्यूशन 8 और 9 अगस्त 1942 को गवर्नमेंट के द्वारा जो है सारे लीडर्स जो कांग्रेस के थे उसको अरेस्ट कर लिया गया। फिर से एक बार अरेस्ट कर लिया गया और गवर्नमेंट जो है यहाँ पे इंडियन पीपल्स को बिना किसी लीडर के छोड़ दिए, क्योंकि लीडर्स के पीछे पीछे सारे इंडियंस चलते थे ना, लीडर्स नहीं तो इंडियंस क्या करेंगे, तो दुबुक के बैठ जाएंगे। महात्मा गांधी जी को यहाँ पे प्रिजन में डाला गया पुणे में। पंडित जवाहरलाल नेहरू, अबुल कलाम आज़ाद और दूसरे लीडर्स को भी जो है ना अहमदनगर फोर्ट में डाल दिया गया। उसके बाद यहाँ पे एट द टाइम लीडरशिप जो थे वो यहाँ पे राम मनोहर लोहिया के द्वारा प्रोवाइड किया गया, अच्युतिया के द्वारा, अच्युता के द्वारा और एस एम जोशी के द्वारा। फिर यहाँ से बिहार के एक लीडर थे जयप्रकाश नारायण, उनका रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। बहुत सारे बच्चे जो थे ना वो अपने स्कूल कॉलेजेस फिर से छोड़ दिए और मूवमेंट को ज्वाइन किए। इस नेशन में यूथ जो थे ना वो बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किए। चलो ठीक है, सारे लीडर्स को वो लोग जेल में बंद किए दिए और ब्रिटिशर्स को लगा कि अब ये कॉमन पीपल्स क्या कर पाएंगे, कॉमन इंडियंस क्या कर पाएंगे, बट यही कॉमन इंडियंस जो है ना पूरी तरीके से लड़ के हमारे भारत को आज़ाद कराए हैं। जितने भी यूथ थे वो सब यहाँ पे पार्टिसिपेट किए, स्ट्राइक करना स्टार्ट हुआ, पब्लिक मीटिंग जो है ऑर्गेनाइज़ किया गया बहुत सारी सिटीज़ में। धीरे धीरे ये मूवमेंट जो है ना ग्रामीण क्षेत्र में भी पहुँच गया। 1943 में जो है ये मूवमेंट फिर से एक मोमेंटम में आया और उसके बाद जो है गवर्नमेंट की बिल्डिंग में वो मद्रास और बंगाल में कॉमन इंडियंस के द्वारा अटैक करने लगे। 1944 में महात्मा गांधी को जेल से छोड़ दिया गया। क्विट इंडिया मूवमेंट इस समय फाइनल अटेम्प्ट में आया और ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ऑर्डर किया गया 538 राउंड्स ऑफ फायरिंग का, यानी कि गोली चलाते रहो 538 टाइम। नियरली आप देखोगे कि 60,000 जो थे वो यहाँ पे इनको जेल में डाला गया और एटलीस्ट 7,000 जो थे उन वो यहाँ पे मारे गए। तो इस तरीके से ये चला। फिर यहाँ पे इंडियन नेशनल आर्मी एक बार देख लीजिए।
इस समय जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो यहाँ पे जो रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ थी वो तो चलते ही आ रहा था, लेकिन सुभाष चंद्र बोस जी का भी जो रोल था ना वो काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो गया था। सेकेंड ऑफ जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस के द्वारा सिंगापुर पहुँचा गया और वहाँ पे वो यहाँ पे चिल्लाए कि दिल्ली चलो, यानी कि सबको यहाँ पे दिल्ली चलो का नारा दिए। उसके बाद यहाँ पे उनको president of India independency league का यहाँ पे उनको प्रेसिडेंट बनाया गया और वो तुरंत यहाँ पे सुप्रीम कमांडर का पोस्ट उनको मिला इंडियन नेशनल आर्मी का। तो ये पूछा जाता है कि कौन थे सुप्रीम कमांडर, तो ये बताना है आपको। उनके द्वारा स्लोगन दिया गया यहीं से जय हिंद, ठीक है। और जो नाम है आईएनए का, ये थ्री ब्रिगेड्स में था, जो कि सुभाष ब्रिगेड, गांधी ब्रिगेड और नेहरू ब्रिगेड। विमेन विंग्स भी जो आर्मी के थे उनका भी नाम दिया गया था रामी, रा, रानी लक्ष्मी बाई के नाम से। इंडियन नेशनल आर्मी की बात करूँ तो वो यहाँ पे इम्फाल की तरफ ये मार्च कर रहे थे जब यहाँ पे रजिस्ट्री किया गया उनका कोहिमा के ऊपर। और जापान जब इसको सरेंडर कर दिया था 1945 में, यानी कि जो वॉर चल रहा था उसमें जापान के द्वारा जो है सरेंडर कर दिया गया था, तो आईएनए जो है अपने मिशन में, अपने एफर्ट्स में फेल्ड हो गया था। इसी सर्कमस्टांसेस में सुभाष को, सुभाष चंद्र बोस जी को ताइवान भेजा गया। फिर ऑन द वे जो है उनकी मृत्यु हो गई और ये एक रहस्य था। प्लेन क्रैश तो कहा जाता है बट फिर भी एक रहस्य था। जो यहाँ पे ट्रायल थे सोल्जर्स के आईएनए के, वो यहाँ पे रेड फोर्ट में ट्रायल कर रहे थे दिल्ली में। पंडित जवाहरलाल नेहरू, यहाँ पे भूला भाई देसाई है, राज बहादुर सप्रू है, ये सब जो है सोल्जर्स के बिहाफ में वो फाइट कर रहे थे। लास्टली यहाँ पे आया कैबिनेट मिशन 1946 में। सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो कि 1945 में कंप्लीट हो गया था, ख़त्म हो गया, तो 1946 में जो है लॉर्ड एटली यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बने थे इंग्लैंड में। 15 मार्च 1946 को लॉर्ड एटली एक हिस्टोरिक अनाउंसमेंट किए थे और सेल्फ डिटर्मिनेशन का राइट वो दिए थे और कहा था कि भारत के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा। थ्री मेंबर जो है ये कैबिनेट, ब्रिटिश कैबिनेट में आए थे, Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps और ए वी अलेक्जेंडर, जिनको यहाँ पे इंडिया भेजा गया, जिनको कैबिनेट मिशन कहते हैं। तो पूछा जाता है कि कैबिनेट मिशन में कौन-कौन था, तो ये तीनों का याद रखना है। कैबिनेट मिशन जो है एक प्लान लेकर आए, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम था इंडिया में उसको यहाँ पे सॉल्यूशंस लेकर आए। थ्री ग्रुप ऑफ प्रोविंसेस थे जो कि यहाँ पे आ, रखा गया। कैबिनेट मिशंस को अगर देखें तो यहाँ पे यूनियन ऑफ इंडिया का फॉर्मेशन करने के लिए प्रपोज किए, यानी कि ब्रिटिश इंडिया और प्रिंसली स्टेट दोनों को कंप्राइज किया जाएगा। साथ ही साथ इनका जो प्रपोजल था वो इंटरिम गवर्नमेंट को सेटअप करना था, जो कि यहाँ पे जब तक न्यू गवर्नमेंट बन नहीं जाता तब तक ये गवर्नमेंट जो है अपने ऑफिस में रहेंगे। और साथ ही साथ जो दोनों मुस्लिम लीग और कांग्रेस थे उनके द्वारा इनका प्लान बहुत अच्छा लगा, वो एक्सेप्ट कर लिए। इसी के साथ साथ जुलाई 1946 में इलेक्शन हुआ और यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फॉर्मेशन हुआ। कांग्रेस जो थे वो यहाँ पे 205 सिक्योर किए थे 214 सीट से, और मुस्लिम लीग जो थे वो 73 किए थे 78 मुस्लिम से, मुस्लिम सीट से। इंटरिम गवर्नमेंट यहाँ पे बनाया गया, वो भी जवाहरलाल नेहरू को सेकेंड ऑफ सितंबर 1946 में। उसके बाद क्या हुआ, माउंटबेटन प्लान आया 1947 में। लास्टली 20 फरवरी 1947 में प्राइम मिनिस्टर जो एटले थे उनके द्वारा यहाँ पे अनाउंस किया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने पावर को ट्रांसफ़र करे इंडिया के हाथ पे। उसके बाद इसी को डिसाइड करने के लिए यहाँ पे लॉर्ड माउंटबेटन को यहाँ पे भेजा गया जो कि वॉइस रहे थे इंडिया के लिए। लॉर्ड माउंटबेटन जो थे वो यहाँ पे वास्ट पावर जो कि इंडिया के वाइसराय थे उनको माना गया। जो इंडिया का पार्टीशन था और जो पाकिस्तान बनानी थी वो यहाँ पे इनके द्वारा देखा गया। साथ ही साथ लॉर्ड माउंटबेटन जो थे ना वो यहाँ पे प्लान बनाए पार्टीशन का, वो भी कब, तो थर्ड जून 1947। ये बहुत ही ज़्यादा जो है चमत्कार आदमी थे, मतलब कि इनको कुछ भी, इनसे पहले कोई भी जो है इसका सॉल्यूशन नहीं निकाल पा रहा था कि इंडिया को कितना भाग देना, पाकिस्तान को कितना भाग देना। बट ये कितने टैलेंटेड थे, ये इंडिया के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। लेकिन जैसे ही ये इंडिया पहुँचे और उनको ये दिखा कि अच्छा ठीक है पार्टीशन का डिमांड हो रहा है, मुस्लिम वाले अपना पाकिस्तान मांग रहे, इंडिया वाले अपना इंडिया मांग रहे, हिंदू वाले इंडिया मांग रहे, तो वो क्या किए ना कि मैप खोले और मैप खोल के वो डिवाइड करना स्टार्ट किए कि इतना पोर्शन जो है पाकिस्तान रहेगा, इतना पोर्शन यहाँ पे तुरंत जो है वो पार्टीशन कर दिए इंडिया और पाकिस्तान में। तो ये ये काम तो ये बहुत जल्दी कर दिए जो आज तक कोई नहीं कर पा रहा था। कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो थे अल्टीमेटली उन, उन्होंने यहाँ पे माउंटबेटन का जो प्लान उनको लगा वो अच्छा लगा, वो इसको पास कर दिए। इसी के बेसिस पे इंडिया इंडिपेंडेंस कानून निकल कर आया 1947 का। ब्रिटिश गवर्नमेंट तो थे वो फॉर्मल अप्रूवल जो माउंटबेटन का था उससे वो भी यहाँ पे अकॉर्ड कर लिए, यानी कि उनको भी ठीक लगा। और कुछ साइलेंट फीचर्स देख लीजिए क्योंकि इस एक्ट का ये साइलेंट फीचर्स पूछ लिया जाता है। सबसे पहला क्या है कि कंट्री को पार्टीशन कर देना है, दो भाग में बांट देना है इंडिया और पाकिस्तान में, और ये कब करना है तो 15 अगस्त 1947 से। ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है अपने सारे पावर को ट्रांसफ़र कर देंगे दोनों डोमिनियन को। बाउंड्री कमीशन होगा, यानी कि बाउंड्री यहाँ पे डिमार्केट किया जाएगा पंजाब और बंगाल वाले रीजन में। और ये जो कानून है इसमें ट्रांसफ़र होगा पावर का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को, वो भी दोनों डोमिनियन का, जिसमें फुल्ली अथॉरिटी होगा कि वो अपने हिसाब से जो है अपने कॉन्स्टिट्यूशन में फ्रेम कर सके। रैडक्लिफ बाउंड्री यहाँ पे कमीशन था, तो इनके द्वारा बाउंड्री ड्रॉ किया गया। अब ये एक अलग ही चमत्कारी इंसान थे। ये पूरा जब मैप देखे ना तो मैप में इनके द्वारा जो है बाउंड्री बनाना था, तो ये पूरा बाउंड्री बना दिए तुरंत में कि अच्छा ठीक है पाकिस्तान और इंडिया आपको डिवाइड करना है ना, तो ये काम करते हैं यहाँ से काट के ये पाकिस्तान बना देते हैं, यहाँ से काट के भी थोड़ा सा पाकिस्तान दे देते हैं। तो ये जो थे ना बाउंड्री बनाने के लिए आए थे और ये भी फटाक से बाउंड्री बना दिए। जैसे कि माउंटबेटन जो थे वो आए तो डिवीजन का जो काम था वो यहाँ पे कर दिए, लेकिन इनका काम था यहाँ पे बाउंड्री बनाना, तो ये तुरंत बाउंड्री बना दिए। 15 अगस्त 1947 को और 14 अगस्त को पाकिस्तान जो है एग्जिस्टेंस में आया, 15 अगस्त को इंडिया एग्जिस्टेंस में आया। मोहम्मद अली जिन्ना थे जो कि फर्स्ट गवर्नर जनरल बने पाकिस्तान के, और लॉर्ड माउंट लॉर्ड माउंटबेटन है जो कि फर्स्ट गवर्नर जनरल थे इंडिपेंडेंट इंडिया के। तो इस तरीके से हमारा जो है यहाँ पे आज़ादी भी मिला, डिवीज़न भी हो गया। जब महात्मा गांधी जो फादर ऑफ नेशन कहा जाता है उनको यहाँ पे एसेसिनेट कर दिया गया, यानी कि नाथूराम गोडसे के द्वारा उनको मार दिया गया। अब इनके पीछे एक अलग ही स्टोरी है, वो तो यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे।
लेकिन इस हिसाब से हम लोग ये समझ गए कि यहाँ पे हमारा आज़ादी हो गया। क्या क्या देखे, गांधी जी के अर्ली एक्सपेरिमेंट देखे सत्याग्रह का जो कि चंपारण से स्टार्ट किए थे, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट देखे, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ देखे, Swaraj party, anti Simon, civil disobedience, round table, Poona act, quit India, I N A का रोल और कैबिनेट मिशन, इंडिपेंडेंस, ये सारी चीज़ें देखे। इंडिया पाकिस्तान आप देख सकते हो, ये पाकिस्तान है, यहाँ से हट गया, ये पाकिस्तान वाला रीजन है। साथ ही यहाँ पे वेस्ट पाकिस्तान भी है, इसको वेस्ट पाकिस्तान कहा जाता था, इसको ईस्ट पाकिस्तान कहा जाता था, लेकिन आज की डेट में ये बांग्लादेश है, ठीक है। फिर 1972 में ये टूट, लड़ाई करके ये जो है बांग्लादेश में कन्वर्ट हो गया। खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था, किसके सपोर्ट में बताना है। चौरी चौरा इंसिडेंस कब हुआ था, रॉलेट एक्ट कब पास किया गया, पूर्ण स्वराज रिजोल्यूशन कब पास किया गया, कम्युनल अवार्ड कब अनाउंस किया गया। इसको मैच द फॉलोइंग करनी है, Jallianwala Bagh, Swaraj party, Dandi march, Poona pact, Gandhi event, ये सब यहाँ पे आप लोग इसको सॉल्व कीजिए और कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिए। जैसे पहले दो वीडियोस का आपने कमेंट किया है ये सारे आंसर, वैसे ही इसको भी करना है। तो आज के लिए इतने ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट लेसन स्टार्ट करेंगे। सारे जितने भी यहाँ पे वॉइसराय है उनके बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। तो ये ऐसे ही पढ़ते रहिए, देखिए मन लगा के पढ़िए हिस्ट्री। एक बार आप मन लगा लोगे ना तो आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा और चीज़ें याद रहेगी। फिर आपको ये डिस्टर्बेंस नहीं लगेगा कि मुझे डेट याद नहीं होता है, मुझे सीक्वेंस याद नहीं होता है, ये सारी चीज़ें जो है कंप्लेन आपका दूर हो जाएगा एक बार आपको मन लग जाएगा तो, ठीक है। अगर अच्छा लगा तो बस लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है तो कमेंट कीजिए। एंड अच्छा लगा नेक्स्ट लेसन देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.